सच्चाई ये है कि 10 में से 8 बच्चों की प्रॉब्लम ये होती है कि 11th से 12th में जाने के बाद आखिर प्रिपरेशन कैसे करें कि 11th का सिलेबस भूले ना, 12th भी स्ट्रांग हो जाए और JEE में सिलेक्शन भी हो जाए। बट कितना भी ट्राई कर लो बनी, 11th में कुछ ना कुछ तो वीक रह ही जाता है, कुछ ना कुछ तुम भूल ही जाते हो, राइट। अब 11th का backlog कैसे क्लियर करना है उसके ऊपर मैंने एक डिटेल में वीडियो बना रखी है, but this video it's not about backlogs, it's more about revision कि आखिर ऐसा क्या करें कि 12th को पढ़ते पढ़ते 11th का सिलेबस हम भूले ना। क्योंकि अगर मैं ये भी मान लूँ कि तुम्हारा 11th में कोई backlog नहीं है, अगर आने वाले 5-6 महीने तुम सिर्फ 12th पे फोकस करो, 11th को अच्छे से देखो ही ना, तो ट्रस्ट मी तुम 11th भूल जाओगे। और इस वीडियो का काम है तुमको वो हैक्स बताना कि तुम 11th ना भूलो। मेक श्योर कि इस वीडियो को तुम एंड तक देखो, क्योंकि ये वीडियो तुम्हारे पूरे JEE प्रिपरेशन की one of the most important video होने वाली है। क्योंकि अगर तुमने आने वाले एक साल में 11th को अच्छे से revise किया, उसको भूलने नहीं दिया और साथ में 12th में backlog क्रिएट नहीं किया, तो ट्रस्ट मी तुमको किसी भी अच्छे IIT में जाने से कोई नहीं रोक सकता है, तुम खुद भी नहीं। Point number 1, holidays are for class 11। Guys make sure to follow one thumb rule, that is week days पे तुम class 12 पे फोकस करोगे और जितने भी हॉलीडेज आएंगे उस पर तुम class 11 पे फोकस करोगे। Now let me tell you a strategy जो कि मैं खुद फॉलो करता था, जिससे कि मैं रिविजन करता था उन चैप्टर्स का जो कि मैंने बहुत पहले पढ़ा होता था, जिनको भूलने की गुंजाइश होती थी। तो मैंने एक 3 आवर का स्लॉट लेता था चैप्टर वाइज revise करने के लिए एंड उसको 3 पार्ट में डिवाइड कर देता था। पहले एक घंटे में थियरी revise करता था एंड शॉर्ट नोट्स बना लेता था। अब अगर तुमको शॉर्ट नोट्स बनाना नहीं आता तो प्लीज़ शॉर्ट नोट्स कैसे बनाते हैं उसके ऊपर मैंने एक डिटेल वीडियो बना रखी है, उसको ज़रूर देखना। जिन्होंने इस साल JEE दिया है ना, वो आज भी रोते हैं कि यार उन्होंने टाइमली शॉर्ट नोट्स नहीं बनाया था। तो प्लीज़ तुम इस गलती को रिपीट मत करना एंड अभी से शॉर्ट नोट्स वाली वीडियो देख के रखो ताकि तुमको पता हो कि एक्चुअल में शॉर्ट नोट्स बनाते कैसे हैं। नाउ 3 आवर में से अगले एक घंटे में मार्क्ड क्वेश्चन सॉल्व करता हूँ। मार्क्ड क्वेश्चन ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो कि जब मैंने पहली बार उस टॉपिक को पढ़ा था, उस चैप्टर को पढ़ा था, तब जो ऐसे क्वेश्चन थे जो कि मेरे से एक बार में नहीं बने थे, या फिर ऐसे क्वेश्चन जो मेरे से बन गए थे पर मुझे लगता है कि वो अच्छे क्वेश्चन हैं, उनको बाद में revise करना चाहिए, सिर्फ और सिर्फ उनको बनाता हूँ। अगर तुम्हारे पास मार्क्ड क्वेश्चन नहीं है तो प्लीज़ तुम अपना 11th वाला backlog मॉड्यूल ही लगा लो, ऐसे मॉड्यूल जो कि तुमने उस टाइम पे सॉल्व ही नहीं किया था। रीजन शायद तुमको टाइम नहीं मिला हो, शायद क्लास में टीचर आगे निकल गए हो। और लास्ट के एक घंटे में तुमको नए क्वेश्चंस लगाने हैं जो कि कुछ भी हो सकते हैं। मैं प्रेफर करता था या तो PYQs या फिर किसी अच्छी पब्लिकेशन का बुक। अगर तुम्हारे प्रिपरेशन का लेवल अच्छा है तो तुमको लास्ट के 1 आवर में एडवांस के लेवल के क्वेश्चंस लगाने चाहिए। अब ये तो बात हो गई कि कैसे करना है रिविजन हॉलीडेज पे, बट बात करते हैं ऑर्डर ऑफ चैप्टर्स के बारे में कि किस चैप्टर को किस ऑर्डर में पढ़ना है, क्योंकि ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर तुमने पूरा 11th पढ़ रखा था, तुम्हारा सिलेबस पूरा खत्म हो गया, तो बेटर ये रहेगा कि तुम चैप्टर 1 से रिविजन मत करो, तुम रिविजन करो ऑर्डर ऑफ वीकनेस के अकॉर्डिंग। मतलब जो चैप्टर तुम्हारा सबसे वीक है उसका रिविजन सबसे पहले करो और स्ट्रॉन्ग वाले का सबसे लास्ट में करना। अगर तुम ऐसे बच्चे हो जिसका सिलेबस पूरा खत्म नहीं हो पाया था 11th में, तुम्हारे बहुत सारे backlogs थे, तो मेक श्योर कि पहले तुम backlogs खत्म करो और उस केस में भी अपने backlog के लिस्ट को खोलना और देखना कि ऐसे कौन से चैप्टर्स है backlog वाले लिस्ट में जिनका जरूरत तुमको 12th में अभी तुरंत में पढ़ने वाला है। तुम सबसे पहले उनको फिनिश करना, उनको revise करना। अगर मैं मैथमेटिक्स की बात करूँ तो वहां पे तुम अलजेब्रा के topics like quadratic, sequence and series, complex number and coordinate geometry, ये सीक्वेंस फॉलो कर सकते हो। और केमिस्ट्री में मोल कॉन्सेप्ट, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री और इक्विलिब्रियम इंपॉर्टेंट है एंड ऑर्गेनिक के जीओसी एंड आइसोमेरिज्म इंपॉर्टेंट है। बाकी इनऑर्गेनिक तुम्हारा 11 12 बहुत ज़्यादा अलग लेवल पे इंटर रिलेटेड नहीं है, तो तुम उसको अपने हिसाब से पढ़ सकते हो। Point number 2, Test is best guys. Preparation में अगर तुमको खुद को नापना हो कि तुम कितना पानी में हो तो टेस्ट एक बेस्ट ऑप्शन होता है। अब देखो, टेस्ट के ऊपर मैंने बहुत सारी वीडियोस ऑलरेडी बना रखी है, तुमने नहीं देखी तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ढूंढ के देखो इन वीडियो को, बहुत फायदा होगा। लेकिन इस वीडियो में तुमको ये नहीं बताऊँ कि टेस्ट देना क्यों इंपॉर्टेंट है और टेस्ट कैसे देते, बल्कि मैं तुमको एक टेस्ट प्लान बताऊंगा ताकि तुम इलेवंथ की चीज़ों को भूलो ना और ट्वेल्थ में भी फोड़ सको। Number A, section test. Twelfth start होते ही तुमको हर एक वीक या फिर हर फिफ्टीन डेज पे एक सेक्शन टेस्ट देना है और ये सेक्शन टेस्ट होगा ओनली क्लास इलेवंथ के सिलेबस का। Number B, full eleventh test. Like the name says, तुमको पूरे इलेवंथ के सिलेबस का टेस्ट देना है और ये तुम ट्वेल्थ स्टार्ट होने के तीन चार महीने के बाद देना शुरू कर सकते हो। कितनी फ्रीक्वेंसी में देना चाहिए? वेल, अगर तुम ये टेस्ट दे रहे हो इसका मतलब ये है कि तुम्हारा सिलेबस ऑलमोस्ट अच्छे से कवर हो चुका है, तुमको बहुत ज़्यादा सच कंफ्यूजन नहीं है इलेवंथ के सिलेबस में, और जो भी तुम्हारी कमजोरियाँ थी, जो भी वीकनेसेस थी, वो तुमने स्टार्ट के तीन चार महीने में ट्वेल्थ के उसको कवर कर लिया है। तो ऐसे में जब तुम अगर मान लो तीन महीने के बाद ये टेस्ट देना शुरू कर रहे हो तो आई फील तुम हर मंथ एक फुल टेस्ट दे सकते हो ताकि तुम्हारा पूरा सिलेबस का रिविजन होता रहे। Number C, combined test. अब ये कंबाइंड टॉपिक टेस्ट होंगे जो कि इलेवंथ और ट्वेल्थ के चैप्टर्स को कंबाइन करके होंगे। मतलब इसका फॉर्मेट कुछ ऐसा होगा जो कि एक्चुअल एग्जाम में होता है, जिसमें कि तुम्हारा इलेवंथ के भी क्वेश्चंस आते हैं और ट्वेल्थ के भी आते हैं। एंड ऑफकोर्स ये तुम क्लास ट्वेल्थ के स्टार्ट में नहीं दे सकते क्योंकि क्लास ट्वेल्थ के स्टार्ट में तुम्हारा ट्वेल्थ का सिलेबस बहुत ज़्यादा हुआ ही नहीं होगा। तो maybe after six months of class twelfth you can start giving this test. अगर तुमने एक अच्छी टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर रखी हो तो ट्रस्ट में एक अच्छी टेस्ट सीरीज इन सारी चीज़ों को अच्छे से कवर कर लेती है, तुम्हारा टेंशन हल्का हो जाएगा। बट मुद्दे की बात यह है कि ये तुमको जो भी चीज़ें मैंने बताई ना, ये तुमको कोई कोचिंग नहीं बताएगा। तुमको कोचिंग यह बताएगा तुमको पढ़ना क्या है, इलेवंथ से ये पढ़ लेना, ट्वेल्थ से ये पढ़ लेना, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ऐसे होगा, टेस्ट दे देना, ये कर देना, वो कर देना। बट टेस्ट कब देना है, कैसे देना है, तुमको कोई नहीं बताने वाला है और ना ही तुम्हारा कोई चेक करने वाला है। मैं तुमको ये बता रहा हूँ इस वीडियो में, घर आके तो चेक नहीं करूँगा तुम ये टेस्ट दे रहे हो नहीं दे रहे हो। ट्रस्ट मी मेरे भाइयों बहनों, तुमको अपने में बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन रहना पड़ेगा कि तुम एक्चुअली में ये टेस्ट दे रहे हो या नहीं दे रहे हो। आइडियली तुमको क्या करना चाहिए कि जो भी मैंने टाइमलाइन बताया कि इतने महीने के बाद दो, इस फ्रीक्वेंसी से दो, पंद्रह दिन पे दो, एक हफ्ते पे दो, अपने अकॉर्डिंग ना एक टाइमलाइन डिसाइड कर लो, लिख लो कि हाँ इतने तारीख को टेस्ट होगा, अगले तीन महीने के लिए लिख लो और कोशिश करो कि उन तीन महीने पे जो भी डेट्स तुमने लिख रखे हैं उन पे वो टेस्ट दो ही दो, चाहे वो सेक्शनल टेस्ट हो, कंबाइंड टेस्ट हो या कोई भी टेस्ट हो। और ध्यान रहे यहाँ पे मेनली मैंने क्लास इलेवन के टेस्ट की बात की है, जैसे तुम्हारा क्लास ट्वेल्थ का सिलेबस आगे बढ़ेगा तुमको उसके टेस्ट को भी इनकॉर्पोरेट करना होगा। बट ये सारे टेस्ट ऐसे होंगे जो कि तुमको खुद से बैठ के देना होगा, क्योंकि तुम अगर कोचिंग जाने वाले हो अभी तो कोचिंग में शायद इलेवंथ को इतना प्रायोरिटी दे ही ना, उनको क्या फर्क पड़ता है तुम इलेवंथ भूल रहे हो नहीं भूल रहे हो, तुमको बोलेंगे कि बस रिविजन करते रहो, कैसे कर रहे हो तुम्हारा काम है। तो प्लीज़ डेडिकेशन, डिसिप्लिन एंड जो मैं बता रहा हूँ उसको रूटीन बना के फॉलो करना है, बिना गिव अप किए, बिना ये देखे कि हाँ मुझे तो कोई बोल ही नहीं रहा मैं तो मस्ती करूँगा, नहीं, खुद पे भरोसा and execute them. Point number three, intermixing of concepts. बहुत इंपॉर्टेंट टिप कि प्लीज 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 तुम सिर्फ ट्वेल्थ फोकस्ड क्वेश्चन सॉल्विंग मत करना, बिकॉज jee में बहुत बार ना इंटरमिक्स्ड क्वेश्चंस आते हैं, मतलब सिलेबस इलेवन ट्वेल्थ का मिला के तुमको एक क्वेश्चन पूछ देंगे और ये उनकी हिस्ट्री रही है, स्पेशली jee advanced में। तो तुमको ये मेक श्योर करना है कि अगर तुमको IIT जाना है तो तुम अपने ट्वेल्थ के सिलेबस को जिस भी चैप्टर को पढ़ रहे हो उसको खत्म करने के बाद ना तुम एडवांस लेवल के क्वेश्चन जरूर लगा रहे हो। अगर तुम एडवांस लेवल के क्वेश्चन लगाओगे ट्वेल्थ के किसी चैप्टर को खत्म करने के बाद, तुमको ये दिख जाएगा कि हालांकि वो क्वेश्चन ट्वेल्थ के चैप्टर का पार्ट है, उसमें कोई कॉन्सेप्ट इलेवंथ के किसी चैप्टर से डाला हुआ है और वहां पे ऑटोमेटिकली तुम्हारा इलेवंथ का भी सिलेबस का रिवीजन थोड़ा थोड़ा होता रहता है। तो प्लीज इस बात को ध्यान रखना कि Intermixing ऑफ कॉन्सेप्ट्स बहुत ज़्यादा होती है jee advanced में, एंड ट्रस्ट मी वो तुम्हारे लिए फायदेमंद है क्योंकि तुम्हारा 11th का रिवीजन वो करा देती है अगर तुम अच्छे से JEE advanced लेवल का क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो। एग्जाम्पल के तौर पे इलेक्ट्रोडायनेमिक्स के किसी क्वेश्चन में एक पुली लगा देंगे, या फिर मैथ्स में इंटीग्रेशन का क्वेश्चन होगा बट उसमें कॉम्प्लेक्स नंबर घुसा देंगे। और ऐसे क्वेश्चन तभी सॉल्व हो सकते हैं जब तुम्हें 11th और 12th दोनों के सिलेबस पे कमांड हो। और वो कमांड करने का बेस्ट वे क्या है? इन्हीं क्वेश्चंस को सॉल्व करना, इन्हीं क्वेश्चंस का प्रैक्टिस करना। तो मेक श्योर कि तुम एक अच्छा मटीरियल गो थ्रू करो एंड इंटरमिक्स्ड कॉन्सेप्ट्स वाले क्वेश्चंस लगाओ ताकि तुम एडवांस लेवल पे आ सको। अब देखो, अगर तुम्हारा 11th का प्रिपरेशन किसी भी रीजन से बहुत अमेजिंग लेवल पे नहीं हो पाया था, अगर तुम इन तीन पॉइंट्स को अच्छे से फॉलो करते हो तो ट्रस्ट मी एक साल खत्म होते होते तुम एक्चुअली में एक बहुत ही अच्छे लेवल पे पहुंच जाओगे एंड तुम्हारा एडवांस में भी सिलेक्शन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। बट हाँ, ये जो स्ट्रैटेजी वीडियोस मैं बनाता हूँ, अगर तुम उसको देख के बस बंद कर देने वाले हो, अगर सबकॉन्शियसली भी तुम्हारा अगर हेल्प करते हैं ये, अगर करते हैं तो, तो 5 से 10% ही करने वाले हैं। एक्चुअल तुमको अगर इनका इफेक्ट देखना है, फायदा देखना है, तो तुमको खुद से इन सारी बताई हुई बातों को इंप्लीमेंट करना होगा। जो रूटीन बनाने बनाने के लिए बोला उसको बनाना होगा और उसको एग्जीक्यूट करना होगा और मेक श्योर करना होगा कि हो सकता है कि बीच में शायद तुम उसको फॉलो ना कर पाओ, बट वो एक दो दिन के लिए होना चाहिए। बाद में उसको ये नहीं कि हाँ यार दो दिन फॉलो नहीं हुआ तो छोड़ दिया, उसको वापस से ट्रैक पे आना पड़ेगा, वापस से फिर से फॉलो करना पड़ेगा, तभी तुम एक्चुअल में फाड़ पाओगे। बाकी एक साल है यार, एक साल में ज़मीन आसमान तुम एक कर सकते हो। मैंने भी एक साल ड्रॉप लेके ही JEE निकाला था क्योंकि 11 12 में मैं बोर्ड्स पे फोकस कर रहा था। तो अगर मैं कर सकता हूँ तो तुम भी कर सकते हो मेरे भाई, प्लीज़ गिव अप मत करना, अभी पूरा एक साल बाकी है, फोड़ देना। बाकी अगर तुमको JEE 2025 को लेकर कोई भी डाउट है तो प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर पूछना, एक हैशटैग यूज़ कर लेना, हैशटैग JEE 2025। अगर तुम ये हैशटैग डालते हो तो इसकी प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी कि मेरी टीम तुम्हारे कॉमेंट को आइडेंटिफाई कर पाए, और अगर हमें लगेगा कि उस कॉमेंट के ऊपर हमको एक डिटेल्ड वीडियो बनानी चाहिए तो हम डेफिनेटली एक न्यू वीडियो लेकर आएंगे उस पूरे टॉपिक को डिस्कस करते हुए। Till then keep working hard, बाकी सब्सक्राइब टू द चैनल, और 400 के सब्सक्राइबर्स पे मैं कुछ बड़ा गिफ्ट लेकर आने वाला हूँ तुम्हारे लिए। अगर तुम उसके लिए एक्साइटेड हो तो नीचे कमेंट करके जरूर बताना, हैशटैग 400 के लिखना। लेट्स सी कि तुम कितना एक्साइटेड हो 400 के लिए एंड एक्चुअली मैं उस गिफ्ट के लिए। Till then make sure to study hard. This is Eclipse Nova signing off, see you in the next video.